बांगलादेश प्रेमियर लीग के फाइनल मैच में केरिबियन धाकड बल्लेवाज क्रिस गेल ने इतने छक्के बरसे कि उन्होंने अपना ही रेकॉर्ड तोड दिया गेल ने एक पारी में सबसे ज्यादा छक्के मारने के अपने ही रेकॉर्ड को तोड एक नया रेकॉर्ड अपने नाम किया दरसल गेल ने रंगपूर राइडर्स की ओर से खेलते हुए नाबाद 146 रनों की पारी खेली इस पारी की खास बात ये रही कि गेल के इस तूफानी पारी में उन्होंने 18 गगन चुम्बी छक्के जड़ दिये इस तूफानी पारी की बदौलत रंगपूर राइडर्स ने 20 ओवर में 206 रन बना डाले और ढाका डाइनमाइट से ये खिताबी मुकाबला 57 रनों से जीत लिया ये पहला ऐसा मौका था जब बांगलादेश प्रेमियर लीग में रंगपूर राइडर्स चैंपियन बना आपको बता दे की एक पारी में सबसे ज्यादा छक्ये लगाने का रेकॉर्ड इस मैच से पहले भी गेल के ही नाम था गेल ने IPL 2013 में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलरू की तरफ से पूने वोरियर्स के खिलाफ चाचट गेंदों में नाबाद 175 रनों की पारी में 17 छक्ये जमाई थे मैच में सिर्फ यही रेकॉर्ड नहीं बना अपनी इस शत्किय पारी के साथ गेल ने T20 क्रिकेट में 11,000 रन पूरे कर लिये है उनके पीछे 8526 रनों के साथ न्यूजिलेंड के ब्रेंडन मेक्यलम है गेल की T20 में ये 20 वा शतक रहा हाली में उन्होंने BPL के अलिमिनेटर मुकाबले में 19 वा शतक जमाया था तब उन्होंने नाबाद 126 रनों की पारी खेली थी Sports R की रिपोर्ट